नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों के लिए 400 से भी ज़्यादा डायरेक्ट भर्ती है। इसमें CAPF के जवान भी शामिल हो सकते हैं, इसमें ज्वाइन कर सकते हैं और यह बिना किसी एप्लीकेशन, बिना किसी ऑनलाइन फॉर्म के है। डायरेक्ट आप इंटरव्यू बेस्ड जॉब है। और इसमें खास बात क्या है इस vacancy में? इस vacancy में खास बात है कि इसमें इंटरव्यू बेस्ड है और इसमें जो सैलरी है वह ठीक ठाक लगा, अच्छा है, अच्छा सैलरी है, तो इसीलिए हमने इसको कवर करने की कोशिश किया। तो एक बढ़िया सैलरी में साथ साथ में यहाँ और भी क्या अकोमोडेशंस हैं, किस तरह से कौन कौन से सैनिकों के लिए लोकेशन क्या है, तो हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद vacancy के बाद हम चर्चा करेंगे DSP PENSION GOLD के बारे में। अब DSP PENSION GOLD में पूर्व सैनिकों के लिए JCO जो हैं उनको इसमें फ़ायदा क्या है और वो कैसे चेंज करेंगे अकाउंट। अगर उनका डीएसपी अकाउंट है, पहले से रिटायर हो गए हैं, डीएसपी अकाउंट ही रन कर रहा है, तो उसका फॉर्मेट क्या रहेगा, किस तरह से, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट था, इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये welfare पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले vacancy से स्टार्ट करते हैं कि जो पूर्व सैनिकों के लिए जो vacancy आया है वहां से स्टार्ट करते हैं। तो अब EX SERVICEMAN और CAPF के जवानों के लिए जो vacancy है वो आया है Tirupati security and facility management services. ये कहां पे है साहब? ये है अंधेरी मुंबई में। ये एजेंसी जो है, जो ये एजेंसी है मुंबई में, और इसमें ऑल इंडिया से पूर्व सैनिक इसके लिए बात करके इस पे ज्वाइन कर सकते हैं। महाराष्ट्र के तो कर ही सकते हैं, ऑल इंडिया से भी इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। अब इसका आ, बाकी डिटेल्स देखते हैं। यहाँ पे जो टोटल vacancy है, इन्होंने देखिए to the commanding officer district soldier board को यहाँ पे उन्होंने इनका डिमांड भी किया था सैनिकों के लिए जो उनको चाहिए था। अब यहाँ जो टोटल जो रिक्वायरमेंट है, जो टोटल EX SERVICEMAN चाहिए और इंक्लूडिंग CAPF, वो उनको चाहिए 400 प्लस, जिसमें 400 EX SERVICEMAN नॉर्मल जो डंडा मैन है, इसके अलावा इनको 15 रिवॉल्वर ऑब्लिक पिस्टल मैन चाहिए। ये क्या करेंगे, ये जो होंगे वो सुपरवाइजर के तौर पे रहेंगे और जो इंचार्ज के तौर पे रहेंगे। अच्छा, अब ये जो लोकेशन कौन कौन सा है, बांद बांद्रा और बोरीवली, ये जो लोकेशंस हैं इनके बीच का लोकेशन है। अब ये है क्या, यहाँ पे जितने भी गवर्नमेंट साइट्स हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, गवर्नमेंट जो इंस्टीट्यूट्स हैं, बड़े बड़े ऑफिसेस हैं, वहाँ पे वहाँ का साइट है, लोकेशन है, कहीं पे 20 कहीं 50, इस टाइप से टोटल 400 भी 400 से भी ज़्यादा EX SERVICEMAN और CAPF जवानों की वहाँ पे आवश्यकता है। अब यहाँ पे 8 घंटे 26 दिनों की ड्यूटी रहती है। बाकी जो गार्ड का जो सैलरी है वो उसको डिस्कस करते हैं। गार्ड का सैलरी है 30,000 पर मंथ। सीटीसी है, CTC means cost to company, इसमें पीएफ भी इंक्लूड है। 26 दिनों की ड्यूटी रहेगी गार्ड के लिए भी।
उसके बाद जो रिवॉल्वर और पिस्टल मैन है, उनका जो सीटीसी है कॉस्ट टू कंपनी, वो 45 40,000 से 50,000 के बीच रहेगा, यानी 40 से पचास हज़ार के बीच उनका भी सैलरी रहेगा। ये भी 26 दिनों की उनकी रहेगी। अब उनका जो यूनिफॉर्म रहेगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। इसके अलावा फ्री एकोमोडेशन मिलेगा। फ्री एकोमोडेशन मतलब साइट पे रहने की व्यवस्था होगी और पूर्व सैनिकों की अगर वहां पे संख्या होगी तो वहां पे मेस का भी सुविधा कराया जाएगा और जो मेस होगा वो कटिंग बेस्ड होगा, जो मेस की जो चार्जेस लगेंगे वो पूर्व सैनिकों को अदा करना होगा। अब यहाँ पे जो एज लिमिट भी दिया हुआ है, मैक्सिमम जो एज है 50 इयर्स है। JCO /OR हैं या उसके इक्विवेलेंट अगर CAPF के कोई भी रैंक के हैं उसके इक्विवेलेंट के, तो वह इसमें कॉल कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं, इंटरव्यू बेस्ड है। अब इसके लिए तो कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए जिनको भेजना होगा, मेल करना होगा, व्हाट्सएप करना होगा। उससे पहले आप अगर बात करना चाहते हैं तो यहाँ पे इनके जो एचआर हैं उनसे बात भी कर सकते हैं। ये इनका एचआर का नंबर है, अगर आपको स्क्रीन पे नहीं दिख रहा होगा तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसको डाल देंगे ताकि आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए जो कि आपको मेल करना होगा। सबसे पहले आप बात कर लेंगे उनसे, इंटरव्यू इनका होगा, वीडियो के माध्यम से इंटरव्यू होगा, मोबाइल पे ही या जो भी है ऑनलाइन आपका जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आपका इंटरव्यू हो जाएगा। उसके बाद अगर आप उसमें सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपको भेजना होगा। उसके बाद वहाँ आपका ज्वाइनिंग प्रोसेस होगा। तो इसमें copy of Aadhaar card, copy of PAN card चाहिए, कॉपी ऑफ स्कूल लिविंग या टेंथ का marksheet, copy of discharge book, copy of I card, उसके बाद पासपोर्ट साइज फोटो। इसके अलावा जो बैंक डिटेल्स है आप लेके जाइए क्योंकि उसी में आपका पेमेंट होगा, तो जब आप ज्वाइन करेंगे तो उस समय आप लेके आपको जाना होगा। तो ये जो था ये vacancy था Tirupati security and facility management services. ये लेटर इन्होंने जिला सैनिक बोर्ड को भी भेजा है। इसके अलावा ये, ये जो लेटर है इसका जो पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, वहां से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं। पूर्व सैनिकों के लिए अच्छा मौका है, कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। केवल एक इंटरव्यू होगा जो कि मोबाइल से ही हो जाएगा। देखिए ये जो लेटर है ये 10 अगस्त का लेटर है। अब देखते हैं जो पूर्व सैनिकों के लिए जो नेक्स्ट जो welfare अपडेट था वो हम इंपॉर्टेंट है, DSP PENSION GOLD के बारे में। तो DSP PENSION GOLD में पूर्व सैनिकों के लिए क्या फायदा है? वैसे जो इसमें जो फायदा है वह कॉमन है, इसमें कुछ अलग से नहीं है। जो DSP अकाउंट था उसमें सर्विंग पर्सनल्स के लिए 50 लैक्स का एक्सीडेंटल कवर है और यहाँ पे DSP पेंशन में क्या हो जाता है वो घट के 30 लाख हो जाता है।
तो ये कुछ हैं जो कि मतलब कुछ फैसिलिटी जैसे एयर एक्सीडेंट जो कवर है वो उसमें है और DSP पेंशन में नहीं है, तो ये कुछ थोड़ा बहुत अंतर है। बट होता क्या है कि रिटायर होने के बाद पूर्व सैनिकों को DSP पेंशन में कन्वर्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि दोनों का कोड अलग है, सर्विंग वाला का कोड अलग है। क्योंकि आप जब रिटायर हो जाते हैं और सर्विंग कोड पे आपका सैलरी पेंशन आ रहा है तो उसमें क्या होता है, क्लेम क्लेम BENEFITS आपको मिलने में दिक्कत होती है। ये कई बार ऐसा होता है कि वो पेंडिंग में पड़ जाता है। तो ये सभी के लिए है, इंक्लूडिंग CAPF हो, आईटीबीपी हो या जो बॉर्डर और ऑर्गेनाइजेशंस के हों, जो भी सैनिक हैं हमारे जो काम करते हैं, सभी सभी के लिए DSP पेंशन है, या वो स्टेट बैंक का से ले रहे हों या किसी दूसरे किसी भी सरकारी बैंक से DSP का फायदा उठा रहे हों, लगभग सब में वही इक्वल है। अब जो स्टेट बैंक में जो DSP PENSION GOLD का जो फायदा है वो तो zero balance accounts and free unlimited number of transactions across ATMs India में है, वो तो जो पहले था वही है। अब इसमें जो जो एक्सीडेंट पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस है वो 50 लाख से घट के 30 लाख हो जाता है, सर्विंग में ये 50 लाख है। उसके बाद 100% waiver of processing fee on car loans, car loans के ऊपर 100% प्रोसेसिंग फी नहीं है, बिल्कुल प्रोसेसिंग फी नहीं लगेगा। उसके बाद क्या है, up to 25% off on annual locker rent, ये तो उसमें भी है, इसमें भी सेम है। उसके बाद auto sweep facility optional to increase create e modes, जैसे multi option deposits and earn highest higher interest. उसके बाद demat and online trading account facility इसमें है, इसमें भी आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन ट्रेडिंग करने के लिए आप अगर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं या ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप इसमें डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। उसके बाद free insurance of drafts, multi city cheque, SMS alerts, NEFT, RTGS वो तो है। तो ये सब कुछ BENEFITS हैं जो कि पेंशनर वेटरन्स के लिए है। DSP PENSION GOLD का है जो बेसिकली JCO और ओआर के लिए होता है। अब सवाल ये है कि इसके लिए हम अप्लाई कैसे करेंगे, इसका फॉर्मेट क्या होगा। तो हमने एक रेडीमेड फॉर्मेट इसके लिए तैयार किया है जिसको आप देख सकते हैं। इसका पीडीएफ हम इसको शेयर कर देंगे। यहाँ पे ये जो फॉर्मेट है, यहाँ पे टू दी ब्रांच, जो अपने ब्रांच का नाम लिख देंगे। ये रेडीमेड फॉर्मेट है, आपको इसका व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद अपना नाम, एड्रेस, अकाउंट नंबर जो आपका मौजूदा है और फ़ोन नंबर जो आपका है, सब्जेक्ट में ये डाल सकते हैं आप। उसके बाद ये आपको जो डिटेल्स है उसको फिल कर लेंगे। उसके बाद ये जो I shall be grateful जो भी है, ये अंग्रेजी, ये आप इसको लिख सकते हैं और इसको आप अपने ब्रांच में अकाउंट, ये एक रेडीमेड फॉर्मेट आपके लिए तैयार किया गया है, तो इसको आप देख सकते हैं और इसको फॉलो कर सकते हैं। अपने एक जो कंसर्न ब्रांच है वहाँ पे आप डीएसपी जो आपका जो डीएसपी अकाउंट है उसको DSP PENSION GOLD में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये स्पेशली फॉर JCO और ओआरस के लिए है। तो ये था पूर्व सैनिकों के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।